इस lecture में discuss करेंगे uncertainty principle पर based numericals और problems आए देखते हैं first numerical if uncertainty in position is 0.1 nanometer then calculate uncertainty in velocity of electron इस problem में ये कह गया है कि electron के लिए position में uncertainty इतनी है 0.1 nanometer तो इस electron की velocity of uncertainty कितनी होगी देखते हैं solution तो यहां पर यह given है डेल एक्स दिखस्टू जीरो पॉइंट वन नैनो मीटर यह पोजिशन में uncertainty है नैनो मीटर को मीटर में convert कर सकते हैं कितना जागा यह 0.1 नैनो होता है 10 to the power माइनस के 9 मीटर यह फिर इसको लिसकते हैं पॉइंट वन यानि के 10 to the power माइनस के 10 मीटर इतनी uncertainty position में है और यहां पर पोचा गया है velocity में uncertainty तो uncertainty principle होता है हुआ कि ले x den p x अ 써 operator है moment हम तो इसको लिसकते है ड्याल tragen और इहां पर हो जागा यह ड्यल्वी एकस इक्वाइस इक्वाहस गाए टू यह इन दोनों का productivity थिया तो बड़ा होता ये बराबर तो में मिलियूम के लिए इक्वल ले लिया अब यहां पर हमको वैलोसिटी में से अटेंटी करना है और डेल एक्स हमको पता है तो इसको लिए सकते हैं यहां पर कितना जाएगा डेल एक्स एम इंटू अब हमारे पास में सब्सक्राइब होता है यहां पर डेल एक्स की वैलियू कितनी है यहां पर इसको सिंप्रिफाइब करेंगे तो यह अंसर टैंटी वैलोसिटी है जाएगी मीटर पर सेकिंड में इसको सिंप्रिफाइब कर लेना अगर आपको ठीक से नहीं आता है तो आप कमेंट कर सकते हैं मैं इसका कमेंट में डिस्प्ले कर दूंगा देखते हैं नेक्स्ट प्रोब्लम इफ दा टाइम प्रिएट ऑफ पल्स इज जिरो पॉइंट टूफाइब माइक्रो सेकिंड इन रडार दैन कैलकुलेट अंसर टैंटी एनर्जी ओफ फोटों इसमें यह कहा गया एक रडार है जिससे फोटों निकल रहे हैं और उस फोटों के लिए है तो हमें यहां पर यहां पर होगे एकिसक रहे हैं फेक्नर कर लिया जो पल्स का का कर सकते हैं अभी माइक्रो सेकिंड में हम चाहें तो इसको सेकिंड में कर सकते हैं कितना जागा यह जीरो पॉइंट टूफाइव इंटू टूफ़ प्र माइनस के सिक्स सेकिंड अब हम क्या गया लुट करना है अनसर्टैंटी ओफोटोन एनर्जी के लिए तो कितना होता है डेल इडोट है डेल टी पॉइल्स टू sce dy cm2 यह गिरेटर और इकोल होता है मीनीमम के लिए मिसको इकोवड अब हमारा पास में डेलटा टी यह तो यहां साहे जाएगा डेल इकोल स्टू एच्क्रो ओवर टू spy इंटू डेल्टा टी अब देल्टा टी हमारे पास में की रहा एस्ट क्रोस होता है वन पॉइंट फाइफ और इंटू टू बावर माइनस के थर्टी फॉर यह अंसर बन जागा इलेक्ट्रों वोल्ट में पूछ लेता है तो रिलेशन होता है वन पॉइंट इन्टू टू बावर माइनस के 19 जूल यहां पर यह जूल है वहां से यह वाली वैलीव कर देंगे और यह आउसर बन जागा इलेक्ट्रों वोल्ट में कई बार यह इलेक्ट्रों वोल्ट में क्लिए यह लीए देखते है बार में इसको सिंप्रिफाई कर लेंगे और आशर आपको मिल जाएगा next problem कि दे प्रोटोन उब्जर्ब बिट्वीन कोडिनेट 0.0123 मिलीमीटर एंड 0.0127 मिलीमीटर यहां पर इसमें एक आ गया के लेक्ट्रोन सोरी प्रोटोन को हम ने उब्जर्ब किया है इस कोडिनेट में यहां से और यहां के बीच में तो इसके लिए देर्टोन इसके इसका मतलब यह एक्सवन गीवन है और यह एकसटू किवन है अब आपके याद रखना है जिस घृर्टोन में यह चैडर करते हैं उसी अंसर अन्वाइन को गार्कुलेट करना होती है विकौल से यहां पर यह एक्सवन कंशिट्र कर लिए और यह एकसट्रू देख लेते हैं इसका solution तो यह हो जाएगा डल x is equal to यहाँ पर आ जागा यह x2 minus x1 इन दोनों coordinates के बीच में हमने proton को observe किया है इसका मतलब uncertainty इन दोनों के difference के equal होगी अभी यह कितना है यह greater है और यह less है इसलिए x2 minus के x1 क्या है कितना जाएगा यह 0.0127 minus 0.0123 into mm mm में है इसकी unit इसको simplify कर लगत कितना जाएगा यह 0.000 और यहाँ पर आ जाएगा यह 4 mm इतनी uncertainty हो सकती है इसकी position में और जब position में इतनी uncertainty है तो velocity में uncertainty calculate कर सकते है because यहाँ पर क्या है proton है और mass of proton हम जानते है कितना होता है mass of proton तो यह होता है 1.67 into 10 to the power minus के 27 kg इस millimeter को भी meter लने convert कर सकते है तो कितना जाएगा यह 0.0004 into 10 to the power minus के 3 meter अब देखेंगे 4 यह है और 3 है तो finally कितना हो जाएगा इसको लिख सकते हैं हम 10 to the power minus के 7, 4 into sorry 4 into 10 to the power minus के कितना हो जाएगा यह 4 यह है और 3, 7 meter यह कैसा आगया इसको मैं रिख सकता हूँ 0.004 को गहर रिख सकता हूँ 10 to the power minus के 4 into 4 और यह 10 to the power minus के कहा सा गया है millimeter mm इस तरीके से हमारे पास में यह कितना आगया यह आगया डेल एक्स यह वाली वैलियू हमारे पास में मास आप प्रोटोन भी है uncertainty position भी है हम calculate कर सकते है uncertainty velocity formula होता है यह डेल एक्स डेल PX equals to edge cross by two और यह होता है momentum कितना हो जागा m del VX equals to edge cross by two हमाइव चाहिए वैल में सटेवर कितना यह डेल भी 1.054 x 10 तिवर माइनस के 34 2 mass of proton हमारे पास में ये रहा 1.67 x 10 तिवर माइनस के 27 साथ में क्या है और क्या एक्स uncertainty रही कितनी है जाए गई 4 x 10 तिवर माइनस के 7 जैसे इसको simplify कर लेंगे तो answer आएगा meter per second में इसको simplify कर लेंगे calculate कर लेंगे अगर आप और मैंच नहीं करता है तो आप comment section में comment कर सकते हैं आएगे देखते हैं next problem इसमें कहा गया है 10 तिवर माइनस के 6 gram particle moving with velocity 1 cm per second if uncertainty velocity is 0.01% then calculate minimum uncertainty in position इसमें कहा गया एक particle है जिसका मास यह रहा और velocity यह रही अब इसकी वैलसीटी अगर इतनी है तो उसकी velocity में uncertainty कितनी है यह रही यह velocity में uncertainty percentage में दी गई है और पुछा गया है इस particle की पर uncertainty position में कितनी होगी आई देखते हैं इसका solution तो यहां पर क्या दिया गया है uncertainty percentage में दी गई है और percentage को महटाने के लिए हंड़ेट से डिवाइड करते हैं तो यहां पर कितना आ जाएगा यह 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 आ डेल वीद यूपस्टू जीरो पॉइंट वन जीरो पॉइंट जीरो पॉइंट जीरो वन ओवर हंड्रेड अभी किसकी है तो यह वन centimeter पर सेकिंड था हमें चाहिए मीटर पर सेकिंड में ऐसा यूनिट में इस लिए इसको करने के लिए यह इसका इतना परसेंट था और सेंटी मीटर को हमको मीटर में करना है तो टैन तो भी कितनी आ जाए टैन फटी पार माइनस के टू लिया आ गई कहां सा आगई एक बार रिपीट कर देता हूं कोई पार्टिकल वन सेंटीमेटर पर सेकिंड से मूब कर रहा है का है जिसकी वैलोसिटी मं से टनी है इतनी है परसंटेज में यह अब यहां पर sic सेंटीमीटर इसको मीड़ाश्य करना है में हृं भाषा डिदा करना होगा यह तशैंटिबाइकरना होगि तो हमने देखें यहां कर दिया हैं इसका को यह किसा कर लिए में लिए ऑलों पर इसका ऑनपरना यु किसमें शैंटी मीटर है तो हम ने मीटर में कर लिए एकुन-वार मायनस के तूमीटर पर सेके उसके बात नहीं ज่ ₹1 calculate minimum uncertainty in position position में uncertainty पुचा गया तो formula कितना होता है formula होता है del x del p x equals to h cross by 2 यही minimum होती है अब आप यहां पर देखेंगे position में तो हमें यहां पर v तो पता है और यहां पर m mass दिया गया है तो इसको लिख सकते हैं del x into m del v equals to h cross by 2 अब velocity में uncertainty यह रहा और mass यहां पर given है कितना है 10 to the power minus k6 gram यहां पर given है 10 to the power minus k6 gram इसको convert कर लेंगे kg में और kg में convert करने के दिए 10 to the power minus k6 into 10 to the power minus k3 kg finally आ जाएगा 10 to the power minus k9 kg इतना mass है अब हमारे पास में mass भी है velocity भी है डेल x easily calculate कर सकते हैं तो कितना आ जाएगा यह डेल x is equals to h cross over 2m del v h cross की value होती है 1.054 into 10 to the power minus k34 मास यहां पर रहा 10 to the power minus k9 और डेल भी हमारे पास में यह रहा हम इसको कितना लिख सकते हैं तो कितना है यह 0.2 का मतलब कितना होता है यह हो जाएगा 10 to the power minus k2 यह माइनस 2 यह माइनस 2 यानि कि आ जाएगा 10 to the power minus k6 meter per second by 10 to the power minus k2 है इसको भी मैं क्या लिख सकता हूं 10 to the power minus k2 रिख सकता हूं यह आप यहां पर देख सतने पॉइंट हट आया और यहां पर यह दो 0 यह कितना हो गया 10 to the power 4 हो गया उपर जागर माइनस के 4 तू यह 4 यह 6 आ गया कि देट मींज कितना है 10 to the power minus k6 है यहां पर आजागा यह 10 to the power minus k6 जैसे यहां पर सिंप्लिफाय करेंगे तो यह आंसर आएगा मेटर में असरेंटी ईन जिसम्टो यिसी तरीका से हम ऑगर आपको यहां पर यहां पर तो दोस्तो इसको बहुत आसान होता है मालों यहां पर यह इसकी यह 1 % है निकालते हैं परसेंटेग्स को उड़ाने के लिए डैल 50 सब्सक्राइब करते हैं इस तरीके से किया था तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको लेक्षर बहुत अच्छे से समझाएगो अगर पसंद नहीं आया तो डिसलाइक जरूर करते जाएगा थैंक्यू सुक्रिया